न फिसलो इस उमीद में कि कोई तुम्हें उठा लेगा सोच कर मत डूबो धरिया में कि कोई तुम्हें बचा लेगा ये दुनिया तो अड़ा है तमास बीनों का मेरे यार देखेगा कोई मुसीबत में तो हर कोई मजा लेगा साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVR study में याद रखे लाइफ में अगर आपको कुछ करना है न तो सिर्फ अपने खुद से ही करना पड़ता है कोई आपके लिए कुछ नहीं करता है और खुद पर बिलीब करना ही सबसे बड़ी उपलब्दी है तो अपने आप वर्गमूल प्लस माइनस फॉर कैसे होता क्यूं होता इस अब पढ़ चुके हो लेकिन अगर किसी संख्या में दसामलों लगा है तो बच्चों की बहुत सारी सिकायत रहती हजारों बच्चे कमेंट्स किये थे तो मैंने उनका कमेंट लिया है तो इसको मैं बता रहा हूं ब बच्चपन में आपने पढ़ा था अगर दो अंक पर दसामलों है तो नीचे दो जीरो बढ़ा के ऐसे लिख सकते हैं एक बार पता हूं हाँ पका ऐसा कर सकते हैं न जब ऐसा कर सकते हैं तो फिर दिक्कत क्या है फिर आओ इसको क्या करेंगे पता है आपको देखो भया यह सिंपल सी बात यह है कि आप इसे 625 ऐसे लिख लेंगे और नीचे दो अंक पर ऐसे दो जीरो लगा देंगे यह आपको ध्यान रखना है थोड़ा सा कि यह इसकी मुंडी थोड़ा बड़ी होना चाहिए इसके नीचे आना लाइन के बस यह दोनों पर वर्गमूल माना जाता है थोड़ा और मैं बड़ी कर देता हूं फिलहाल के लिए यह बाकी आप समझेए अगर कहीं ऐसे लिखा है ऐसे अगर यह वर्गमूल का चिन सिर्फ इतना है तो यह माना जाएगा कि सिर्फ ऊपर चिन लगा है नीचे व तो यह चीज भविस में आपके समझने के लिए मैं बता रहा हूं यह पीछे आजा भईया ओके चलिए तो यह तो रही बात सिर्फ समझने वाली अब आगे बढ़ते हैं अच्छा यह दिख नहीं रहा है इसमें रेजर सफेद कलर में चलो ठीक है अब आप सब को पता है क्य क्मूल हम कहेंगी क्या होगा 25 100 का 10 होता है सबको पता है फाइनल में आप इसको भाग करोगे तो 2.5 आएगा यानि आपका अंसर आगया क्या 2.5 ठीक है कोई दिक्कत ना इसमें बताइए अगर 2.5 का आप स्कॉयर करोगे तो फिर वही आ जाएगा देखो मैं बता देता हू क्यों कैसे 2.5 का अगर हम स्कॉयर करेंगे तो आपको पता है क्या होगा यह 2.5 इंटू 2.5 हम सबको पता है कि 25 का स्कॉयर 625 होता है होता है न यहां पर चूकी एक अंक पर दसमलो था यहां पर एक अंक पर दसमलो था तो दसमलो की नियम के अनुसार दो अंक पर पॉइंट आगला नमबर, क्या आपको पता है कि 24 का स्क्वाइर क्या होता है, जानते हो कि नहीं, नहीं जानते हो, चलो मैं बताता हूँ, फिर उसके बाद सिद्ध करके दिखाऊंगा, आईए, एक अंक पर पॉइंट लगा है, साथी मेरे आप यहां से पॉइंट हटाएंगे, और पॉ बहुत बार बताया है, बहुत बार पढ़ाया है, अब ही मैं करके दिखा दूँगा, तो यह हो जायागा 24, 100 का वर्गमूल 10, फाइनल में यह 2.4 आएगा, ठीक है, पलस माइनस आप लिख लिएगा जो भी, वाकि नर्मली ऐसे लिखा जाता है, अब मैं आपको यह बताता ह कि 24 जो है 576 का कैसे आया, आईए, जिनको नहीं पता हवा में हो रहा है, उनको देखें, यह आप इसको भाग करोगे पहले, पहली बात तो आपको विभाजता नियम आना चाहिए, विभाजता नियम के अनुसार ऐसी संख्या जिसका लाइस्ट का अंक 02468 है, वो 2 से completely divide हो ज गटाओग एक आएगा, उपर से 7, 2,8,16, गटाएंग 1, उपर 6, 2,8,16, आप यहाँ पे देखिए क्या आया, सेसफ़ल 0 आया, अगर सेसफ़ल सुनने आरा इसका मतलब सही है, अब आप क्या करोगे, दो बार ले जा सकते हो, तो जो भागफल आता है, फिर वो ही यहाँ लि पाठ, फिर फे 2 से करोगे, दो सच चवदा, दो दुना चार, फिर फे 2 से, दो त्याईचा, दो छंग बारा, आफे 2,8, ठीक है, ऐसे फिर 2,9, ठीक है, फिर 3 तरीका 9, और फिर 3 एकम 3, अब यह क्या बन गया, यह आप क्या आ गया वर्गमूल, इनमें वर्गमूल कैसे ब तो, दो का 3 जोड़ा बन रहा है, डबल डबल का, तो ऐसे लिख लिजिए, दो जोड़ा बन गया, और नीचे क्या बना, 3, 3 का, ध्यान दीजिए, दो का 3, और एक जोड़ा बना है, 3 का, फाइनल में आप एक एक जोड़ा फे एक गिंती निकार लेंगे, तो, तीन का आपका दो जोड़ा बना था, नहीं, तीन का एक बना था, दो का 3, 2 दुना 4, दुना 8, तरिक 24, इस तरीके से आपका ये आंसर 24 आया, समझ में आई ना बात सभी को, किसी को कोई दिक्कत नहीं, एनी परिषानी, नहीं न भीया, तो ये आपका है सकते हो, कि अंडर उर्ट 5, 7, 6 का जो मान है, वो इस तरीके से 24 आता है, किसी को कोई दिक्कत नहीं, अच्छा, चलिए पीछे इसको देख लीजी एक बार, इसको आपने समझी लिया है, देखें, दस मिनट के वीडियो में हमारी कोसिस होगी, आपको बहुत कुछ सिखा दें, और हा ये क्लास आप बेसिक मैथ का लाइब भी देख सकते हैं, रात 9 बजे से PVR इस्टेडी लाहबाद चैनल पर, इसके लिए ज़्यादा फ्यादा दोस्तों को वीडियो सेर करें, जिससे मैं बड़ी बड़ी एक एक गंटे की लाइब क्लास पढ़ा सकूँ, क्योंकि बहुत ट 121 मेरे बाबू क्या है? 11 कवर्ग है, यानि 121 कवर्ग मूल क्या होगा? 11, और 100 का 10, इस प्रकार का आपका आंसर 1.1 आएगा, यानि 1.21 कवर्ग मूल 1.1, इसको यहाँ पर देखिए, इसको आप करोगे 1.69, स्वरी, काहेगो, 10 हम लो हटा देंगे, नीचे 100 से भाग, देख का, तो इसका वर्ग मूल 13 होगा, 100 का वर्ग मूल 10 होता है, तो यह 1.3, किसी को कोई इसमें डाउट है, तो कमेंट करिए, नहीं डाउट ना, यह दोनों आपके लिए होम वर्ग है, इसको आप घर फे करेंगे, और वीडियो में तुरंत आके आंसर कमेंट करेंगे, नीचे स्क्रिन पर नंबर चल रहा है, जिनको कोई परकार की समझ से आए, कमेंट करिए, हम आपकी हल्प करेंगे, पूरी भर पूर, ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही, वीडियो को जादा फ्यादा लाइक करें, डेली पढ़ने के लिए, फ्री क्लास के लिए, पी वी यार ए कहीं भी सर्च करोगे, सोसल मीडिया पर मिल जाएगा, ठैंक यू, ए चच्चा, बेना लाइक करें ना जाया हो, समझता है ना?